वो पता नहीं एपीजे अब्दुल कलाम का वो कोट था भी या नहीं था, बट बचपन में बहुत लिखता था मैं बोर्ड पे कि फर्स्ट टाइम की सक्सेस अगर फर्स्ट टाइम ही रह जाए और दूसरी बार आप कुछ ना कह पाओ तो लोग उसे लक का नाम देते हैं। जैसे गवर्नमेंट ने गेम की ले ली थी। हाँ सही बात, करेक्ट करेक्ट है। चलो गोल्ड का प्लेसमेंट पॉइंट सबसे ज्यादा। अरे हाँ, मैं उसी चीज के बारे में बात कर रहा था। देखो मेरे को अभी क्या लगता है ना कि Godlike को जैसे मुझे पड़ी थी वैसे ही मुझे लगता है Godlike के सारे प्लेयर्स को भी अच्छे से घातक भाई ने समझाया है कि देखो मित्रों, बात ऐसी है कि घर जैसी है, और जब बात घर जैसी है तो घर के अंदर रहनी चाहिए। तो अब कुल मिला के बात यही है कि आपको सर्वाइवल पॉइंट खेलना है। जब उन्होंने पहला इरांगल मैच खेला था परसों के दिन पे और उसमें जस्ट वो प्लेसमेंट पॉइंट लेके गए थे छह या चार समथिंग जो भी था उनके पास, जब वो प्लेसमेंट पॉइंट लेके गए थे और उन्होंने एक सिंगल फाइट भी इनिशिएट नहीं करी थी, वो शोर लाइन पे जाकर रुक गए और वहां से उन्होंने आगे जाके वो गेम निकाला, तभी मुझे समझ आया कि भाई अब सच में Godlike जा रही है प्लेसमेंट पॉइंट के लिए और वो प्लेसमेंट ओरिएंटेड गेम खेलेंगे तब तक जब तक उनको ये नहीं समझ में आता कि कोऑर्डिनेशन एंड कॉलिंग दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिससे वो आगे जा सकते हैं। बैक टू बेसिक्स, करेक्ट। तो मेरे हिसाब से बस यही एक चीज मुझे Godlike में बड़ी अच्छी लगी कि फाइनली उनको समझ आया कि भाई प्लेसमेंट पॉइंट भी कुछ है और उससे आप अपनी टीम को आगे लेके जा सकते हो। पहला वाला मैच खेलने के बाद ही वो लग गया था। क्या बीजीएमएसबी ऑफिशियल एमवीपी बने, बहुत अच्छी बात है, आपने बहुत अच्छा खेला, और उसके बाद भी आपको कंसिस्टेंसी दिखानी पड़ेगी, आपको अच्छा खेलना पड़ेगा ताकि आपका नाम बना रहे। ऐसा नहीं है कि बेंच्ड है अब वो, अब नहीं खेलेगा अच्छा तो बेंच तो करेंगे ही करेंगे।